24 फरवरी के दिन आने वाला तीन सबसे महत्वपूर्ण सर निबंध लेकर आए आए हैं। जी हाँ, जो कि आपके 24 फरवरी के लिए है। आप ये तैयार करेंगे नहीं कि सर? बिल्कुल हम तैयार करके जाएँगे करेजा, कोई दिक्कत नहीं है। अरे बस यही प्यारी सी मुस्कान मुझे आपके चेहरे पे पसंद है सर, और ये आप लोग चेहरे पे मुस्कान बना के रखिएगा, मजा आता है। कहते हैं सर आप मुझे सर क्यों कहते हैं? क्योंकि आप लोग भी तो रिस्पेक्टेड हैं यार, बहुत ही यार क्या ही बताए, मतलब आपको इज्जत नहीं मिलेगी, नहीं मिलनी चाहिए, अधिकार है ना मिलने का, सबको अधिकार है भैया। <laughs> चलिए मजा आएगा सर। 24 फरवरी नोट कर लीजिए सर। सर 24 फरवरी को हमें सर आग लगाना है अपने पेपर में, इसलिए मैं यहाँ पे लेकर आया हूँ कक्षा बारहवीं के तीन सबसे महत्वपूर्ण वाले निबंध लेखन। इनका पता है सर 9 नंबर का रोल होता है पेपर में। और भैया 9 नंबर, हाँ गुरुजी 9 नंबर का रोल नंबर होता है, बहुत तगड़ा वाला। और जो आप पंचानवे नंबर टारगेट किए ना अपने बोर्ड में छापने का, छापो यार, मैं ये नहीं कहता कि आप मत छापो, छापो भाई साहब, जान लगा दो। मैंने तो सर साल भर इसीलिए पढ़ाई किया है ताकि हमारा बोर्ड में सर पंचानवे नंबर आए। तो हिंदी की सर 24 फरवरी को आने वाला ये तीन महत्वपूर्ण निबंध लेखन पढ़ के जाना, सबसे सिंपल भाषा में बताएँ सर, सबसे सिंपल भाषा में चैलेंज याद करवा देंगे, याद करवा देंगे। सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर करो यार अपने दोस्तों के साथ। नहीं शेयर किए ना कर दो। और इसका पीडीएफ मैं टेलीग्राम चैनल SKM study भेज दूंगा, जाके आप लोग वहां से डाउनलोड कर लीजिएगा, link in the description box. साथ ही साथ इंस्टाग्राम पर यार फॉलो कर लेना, कोई दिक्कत उक्कत हो तो, ठीक है ना। SKM study से, ओनली SKM study. और यहाँ पे अपनी वेबसाइट से कोई भी नोट्स वोट्स ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। इतनी तो सर जी बात होगी हमारा, कोई दिक्कत नहीं है। सबसे पहला निबंध जो है सर जी वो है पर्यावरण संरक्षण का महत्व, यानी पर्यावरण पर। अब पर्यावरण समस्या समाधान कुछ भी आए, कुछ भी आए, कुछ भी आए, पर्यावरण से जुड़ा कोई सा निबंध आए, यही निबंध छापिएगा और कुछ मत छापिएगा। पर्यावरण प्रदूषण, पर्यावरण प्रदूषण समस्या समाधान, पर्यावरण संरक्षण का महत्व, कुछ भी आए सर एक छापेंगे जो मैं लिखवा रहे हैं, ठीक। क्या लिखेंगे? सबसे पहले आप लिखेंगे प्रस्तावना। क्या लिखेंगे सर? सबसे पहले प्रस्तावना। पर्यावरण हमारा घर है, यह हमें जीवन देता है, यह हमें सांस लेने के लिए ऑक्सीजन प्रदान करता है, हमें भोजन और पानी देता है, लेकिन हमारी आधुनिक जीवन शैली ने पर्यावरण को बहुत नुकसान पहुंचाया है। प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, वनों की कटाई जैसी समस्याएं बढ़ती जा रही हैं और इन समस्याओं का सामना करने के लिए हमें पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूक होना होगा। ठीक, आगे, पर्यावरण संरक्षण आखिरकार क्यों महत्वपूर्ण है? क्यों महत्वपूर्ण है? तो सबसे पहले स्वस्थ जीवन के लिए, यानी स्वच्छ हवा, साफ पानी और स्वस्थ भोजन हमारे अच्छे स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। पर्यावरण का क्षरण इन सबको प्रभावित करता है, जिससे कई बीमारियां पैदा होती हैं। इसलिए हमें पर्यावरण को भैया बनाए रखना है, कैसा सर? स्वच्छ। दूसरा, जैव विविधता के लिए हमें पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखना बहुत जरूरी है। माफी चाहते हैं, पेन गिर गया नीचे। चलिए, पर्यावरण में विभिन्न प्रकार के जीव जंतु और पौधे पाए जाते हैं। इनकी विविधता को बनाए रखना हमारे पारिस्थितिक तंत्र के लिए क्या है? बहुत ही आवश्यक है। ऐसी आप हेडिंग करके लिखोगे पूरा पूरा नंबर पाओगे, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। आगे लिखेंगे, आर्थिक विकास के लिए पर्यावरण को स्वच्छ बनाए रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वच्छ पर्यावरण पर्यटन को बढ़ावा देता है और और कृषि उत्पादकता को बढ़ाता है, जिससे आर्थिक क्या होता है सर? विकास होता है। जैसे आप सोचिएगा, जैसे मान लीजिए आपका सर खेत है, वहां पे सर कचरा है, तो क्या पैदावार होगी? नहीं होगी, नहीं होगी ना। पन्नी उन्नी फेंक दीजिए खेत में, तो वहां पे उगेंगे ही नहीं। मान लीजिए कोई घूमने वाला स्थान है, वहां पे गंदगी फैला दो, पर्यावरण प्रदूषित हो गया सर, गंधा रहा है, कोई जाएगा घूमने के लिए? नहीं। तो पर्यावरण को भी बढ़ावा देता है, कृषि को भी सर जी ये बहुत ज्यादा क्या देता है, बढ़ावा देता है। और भविष्य की पीढ़ियां, अगर हमने पर्यावरण को बचाने के लिए कोई कदम नहीं उठाए तो आने वाली पीढ़ियों को बहुत मुश्किलों का क्या करना पड़ेगा सर? सामना करना पड़ेगा। अब यहाँ पे है पर्यावरण संरक्षण के क्या क्या उपाय हैं। तो सबसे पहला, आप लोग पेड़ लगाएं। पेड़ कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करके ऑक्सीजन प्रदान करता है और जो स्वच्छ ऑक्सीजन हम लोग क्या करते हैं सर? ग्रहण करते हैं, इसलिए हमें पेड़ लगाना चाहिए। अगला, ऊर्जा का बचाव करें, बिजली, पानी और अन्य संसाधनों को कम से कम प्रयोग करें। कचरे का पुनर्चक्रण करें, कचरे को अलग अलग करके पुनर्चक्रण के लिए भेजें। और क्या क्या सर उपाय कर सकते हैं? सार्वजनिक परिवहन का उपयोग करें, निजी परिवहन, निजी वाहनों के उपयोग को कम करके सार्वजनिक व परिवहन का प्रयोग करके हम लोग प्रदूषण को कम कर सकते हैं। मान लीजिए एक रोडवेज बस जा रही है, उसमें सौ लोग बैठती हैं। अब वही सौ लोग अगर अपना खुद का कार चलाएंगे तो जाहिर सी बात है कार्बन ज्यादा वहां पे निकलेगा, तो पर्यावरण प्रदूषित तो होगा ना। इससे अच्छा अगर जहां पर हो पाए, बहुत ज्यादा इमरजेंसी है तो वहां पर अपनी गाड़ी लेकर जाए, नहीं तो हम लोग सार्वजनिक परिवहन का प्रयोग करें। लेकिन आजकल क्या कौन कर रहा है? कोई नहीं कर रहा है। सबको गुरुदेव चाहिए कि हमारी खुद की गाड़ी हो, बढ़िया एकदम रौब जमाते हुए जाए, है कि नहीं? आगे लिखेंगे सर, जल संरक्षण, मतलब कि जल को बचाकर पानी को बर्बाद ना करें और बारिश के पानी को एकत्रित करें। उसके बाद लास्ट में लिखेंगे निष्कर्ष, पर्यावरण संरक्षण हम हम सभी की जिम्मेदारी है। हमें अपने दैनिक जीवन में छोटे छोटे बदलाव करके पर्यावरण को बचाने में योगदान देना चाहिए। आइए हम सब मिलकर एक स्वच्छ और हरा भरा पर्यावरण बनाने का क्या ले, संकल्प ले। तो ये सब सबसे पहला वाला इंपॉर्टेंट जो निबंध था सर जी, वो था किस पे सर जी? पर्यावरण पर, पर्यावरण संरक्षण पर था। दूसरा सर इंपॉर्टेंट वाले निबंध जो है सर जी, वर्तमान समय में नारी की शिक्षा पर है। कौन सा सर जी? अगला पर है, अगला जो अपना निबंध है वो सर किस पर है? तो अपना होने वाला है सर जी वर्तमान समय में नारी शिक्षा पर महत्व। चलिए इसमें क्या लिखेंगे? नारी शिक्षा आज के समय में एक महत्वपूर्ण विषय बन गया है। यह न केवल व्यक्तिगत जीवन के लिए बल्कि समाज और राष्ट्र के विकास के लिए भी अत्यंत क्या है सर जी, आवश्यक है। अब हेडिंग डालेंगे, नारी शिक्षा का आखिरकार क्या-क्या महत्व है, इसके क्या-क्या सर मेन उद्देश्य हो सकते हैं। तो सबसे पहला जो महत्व है सशक्तिकरण के लिए। शिक्षी शिक्षा महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाती है और वे अपने निर्णय स्वयं ले सकते हैं और समाज में अपनी पहचान बना सकती हैं। इसलिए नारी को शिक्षा देना बहुत ही क्या है सर, महत्वपूर्ण है, ताकि उनका सशक्तिकरण हो पाए, वो अपना खुद की पहचान बना पाए समाज में। दूसरा, सामाजिक विकास के लिए शिक्षित महिलाएँ समाज में सारा सकारात्मक बदलाव ला सकती हैं और वे कुरीतियों और अंधविश्वासों को चुनौती दे सकती हैं और समाज को जागरूक कर सकती हैं। अगला है आर्थिक विकास। शिक्षित महिलाएँ रोजगार के लिए अधिक अवसर प्राप्त कर सकती हैं और परिवार की आर्थिक स्थिति में सुधार भी ला सकती हैं। ठीक, अगला, बच्चों का विकास करने में ये हेल्प करती हैं, अर्थात शिक्षित माताएँ अपने बच्चों को बेहतर शिक्षा दे सकती हैं और उनके सर्वांगीण विकास में योगदान दे सकती हैं। फिर अगला यहाँ पे है लैंगिक समान समानता, अर्थात नारी शिक्षा लैंगिक समानता को बढ़ावा देता है और महिलाओं को पुरुषों के बराबर दर्जा दिलाती है। फिर यहाँ पे लिखेंगे वर्तमान स्थिति, यानी महिलाओं की वर्तमान स्थिति क्या है सर? तो भारत में नारी शिक्षा में काफी प्रगति हुई है, लेकिन अभी भी कई चुनौतियाँ हैं। ग्रामीण क्षेत्रों में विशेषकर दूर दराज के इलाकों में लड़कियों की शिक्षा दर कम है और सामाजिक और आर्थिक कारणों से कई लड़कियाँ स्कूल भी छोड़ देती हैं। ठीक है ना। अब आगे लिखेंगे चुनौतियाँ और समाधान क्या क्या है, मतलब ऐसी क्या क्या चुनौतियाँ हैं और समाधान क्या हो सकते हैं ताकि लड़कियों को, महिलाओं को शिक्षा दिया जा सके। तो लड़कियों को स्कूल भेजना, अभिभावकों को अपनी बेटियों को स्कूल भेजने के लिए प्रेरित करना होगा। अगला है शिक्षा की गुणवत्ता, स्कूलों में शिक्षा गुणवत्ता में सुधार लाना होगा। फिर अगला है यहाँ पे सुरक्षित वातावरण, स्कूलों स्कूलों को लड़कियों के लिए सुरक्षित वातावरण प्रदान करना होगा। और आर्थिक सहायता, यानी गरीब परिवारों की लड़कियों को आर्थिक सहायता प्रदान की जानी चाहिए ताकि वे अपनी क्या कर पाए सर, पढ़ाई कर पाए। ठीक, चलिए सर अगला लास्ट में यहाँ पे लिखेंगे सर निष्कर्ष। क्या लिखेंगे? निष्कर्ष। इसमें क्या लिखेंगे? नारी शिक्षा एक निवेश है जो समाज और राष्ट्र को लाभ पहुंचाता है और हमें, हम सभी को मिलकर प्रयास करना चाहिए कि हर लड़की को शिक्षा का अधिकार मिले और शिक्षित महिलाएँ ही एक सशक्त और विकसित समाज का निर्माण कर सकती हैं। ठीक है।
अगला यहाँ पे सर लास्ट वाला जो सर तीसरा वाला है, विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व। ये हमारा सर जी लास्ट वाला क्या है, अपना सर जी निबंध है। क्या लिखेंगे? अनुशासन जीवन का एक महत्वपूर्ण आधार है। यह हमें अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने प्राप्त करने, समय का सदुपयोग करने और एक सफल जीवन जीने में मदद करता है। और विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व और भी क्या होता है, अधिक बढ़ जाता है। आखिरकार विद्यार्थी जीवन में अनुशासन का महत्व क्यों है? ऐसा क्यों है कि हमें अनुशासन में रहना चाहिए, वो भी जब तब जब हमारा विद्यार्थी जीवन हो। सबसे पहले अध्ययन में सफलता पाने के लिए हमें अनुशासन में रहना बहुत जरूरी है। अनुशासन में एक छात्र को अपनी पढ़ाई पर ध्यान केंद्रित करने में मदद करता है और नियमित अध्ययन, समय पर होमवर्क पूरा करना और परीक्षाओं की तैयारी करना अनुशासन का क्या होता है, सब परिणाम होता है। समय का सदुपयोग करें। अनुशासित छात्र अपने समय का प्रबंधन करना जानते हैं। वे व्यर्थ के कार्यों में समय बर्बाद नहीं करते, बल्कि अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए समय का सदुपयोग करते हैं। अगला यहाँ पे है व्यक्तित्व विकास के लिए, तो क्या लिखेंगे इसमें? अनुशासन एक छात्र के व्यक्तित्व का विकास करता है और यह उन्हें स्वयं पर नियंत्रण रखना, धैर्य रखना और चुनौतियों का सामना करने की क्षमता प्रदान करता है। अगला है फिर समाज में योगदान। अनुशासित छात्र एक अच्छे नागरिक बनते हैं और वे समाज के नियमों का पालन करते हैं और समाज के विकास में क्या करते हैं सर, वे योगदान देते हैं। अगला है आत्मविश्वास में वृद्धि। अनुशासन से आत्मविश्वास बढ़ता है। जब एक छात्र जानता है कि वह अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए प्रतिबद्ध है तो वह अधिक आत्मविश्वासी महसूस करता है। अगला है विद्यार्थी जीवन में अनुशासन कैसे लाया जा सकता है? सबसे पहले लक्ष्य का निर्धारण करके स्पष्ट और यथार्थवादी लक्ष्य निर्धारित करें जिससे विद्यार्थी जीवन में अनुशासन लाया जा सके। अगला है समय सारणी बनाकर, यानी कि एक समय सारणी बनाए और उसका हमें पालन करना चाहिए। अध्ययन और नियमित समय देना चाहिए, अर्थात प्रतिदिन एक निश्चित समय पर अध्ययन के लिए हमें निर्धारित करना, क्या करना सर, समय को निर्धारित कर, करें कि हाँ हम इतने घंटे डेली डेली पढ़ेंगे। अगला, ध्यान केंद्रित करने की आदत डालें। अध्ययन करते समय ध्यान भटकाने वाली चीजों से दूर रहे और मन लगाकर अपनी क्या करे सर जी, पढ़ाई करें। अगला यहाँ पे स्वस्थ जीवन शैली, नियमित रूप से व्यायाम करें, स्वस्थ भोजन लें और पर्याप्त नींद लें ताकि हमारा सब पढ़ाई में मन लग पाए और हम अच्छी सोच रख पाए। ठीक, अगला यहाँ पे सकारात्मक सोच, यानी सकारात्मक सोच रखें और खुद पर क्या रखें सर, विश्वास रखें, मतलब पॉजिटिविटी हमेशा आपके अंदर बनी रहनी चाहिए। अच्छा, मैं देखता हूँ सर जी कि दो तीन टॉपिक लेते हैं, लोग घंटों घंटों बिता देते हैं। सर टाइम बर्बाद करने से कुछ होगा नहीं। मैंने आप देखिए तीन जीवन परिचय सबसे सरल भाषा में, वो भी आपको हम तेरह से चौदह मिनट में बता दिए। अब इसी को सर हम एक घंटे में लपेटते तो आपका सर टाइम लॉस होता। अब आपके पास टाइम नहीं है। मेरी बातें भले ही आपको बुरी लगेंगी, लेकिन सर माफ़ी चाहते हैं, माफ़ कर दीजिएगा, क्योंकि आप ही हमारे सब कुछ हैं, सब कुछ है सॉरी गॉड आप ही हैं, क्योंकि भाई पढ़ तो आप ही रहे हैं ना, नहीं तो सर हम किसको पढ़ाएंगे। तो यार प्लीज़ यार अपने दिल में बसा के रखिएगा। कोई दिक्कत हो तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करिएगा, मैं हर कमेंट का रिप्लाई करता हूँ पढ़कर। और चैनल को, को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ 25 नवंबर को कुछ स्पेशल आपके लिए दे रहे हैं, शाम को सात बजे जरूर जुड़िएगा, ठीक है ना। फिर लास्ट में यहाँ पे लिखेंगे सर जी निष्कर्ष, अनुशासन एक छात्र के जीवन में सफलता कुंजी है और अनुशासित अनुशासित छात्र ही अपने लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं और एक सफल जीवन जी सकते हैं। इसीलिए हमें विद्यार्थी जीवन से ही अनुशासन का महत्व समझना चाहिए और इससे इसे अपने जीवन में अपनाना चाहिए, ठीक। तो ये रहा class 12th Hindi का 24 फरवरी के दिन आने वाले तीन सबसे महत्वपूर्ण सर जी आपके निबंध लेखन, जो कि आपके नौ नंबर के आते हैं। नौ नंबर, तो नौ नंबर एक यार बड़ा नंबर होता है, पता ही नहीं आपको क्या लगता है छोटा नंबर है नौ नंबर, बहुत बड़ा है। सोचिए पास होने के लिए तैंतीस नंबर चाहिए, अगर तैंतीस नंबर आप class 12th Hindi में नहीं पाए पेपर में तो आप फेल हो जाओगे। तो ये अगर आपको तैंतीस नंबर लाना है, सबसे बड़े, सबसे पहले क्या करना है, बड़े वाले पे हाथ मारना है। बड़ा वाला अगर पकड़ लिए तो छोटे छोटे यार एक एक दो दो नंबर वाले हो जाएंगे, उसके लिए बहुत ज्यादा परेशान मत होना। ऑब्जेक्टिव चक्कर मत पड़ो। जब आप साहित्यिक परिचय रट रहे हैं तो उस, वहीं पर उनका कृतियां, जितने भी रचनाएं हैं, जितने भी विधाएं हैं, रचनाओं के प्रकार जैसे आत्मकथा, उपन्यास, कहानी, निबंध, तो ये सब उसी समय रट लीजिए तो आपका ऑब्जेक्टिव हो जाएगा वहीं से, ठीक है। और प्लीज यार video को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए। I request you, I humble request you, आपसे मैं भीख मांग लेता हूँ और मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे क्या दिक्कत, मैं तो वैसे भी सर मैं ले सकता हूँ क्योंकि आपसे मांगना है ना, आप तो मेरे लिए सब कुछ करेंगे यार। अरे गुरुदेव, कोई नहीं सर, यही प्यारी से मुस्कान बना के रखिएगा। बाकी सर मेहनत करिए, चपक कर अच्छा नंबर आएगा। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद, टिक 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 केयर, बाय बाय।